परमेश्वर ने संसार से अपने आपार प्रेम के कारण अपना एक लौता पुत्र बलिदान कर दिया, कि हर एक ऐसे व्यक्ति का, जो पुत्र में विश्वास करता है, उसका विनाश न हूँ, परन्तु वो अनंत जीवन प्राप करें. क्योंकि परमेश्वर ने अपने पुत्र को संसार पर दोश लगाने के लिए नहीं, परन्तु संसार के वो धार के लिए भेजा. हर एक उस व्यक्ति पर, जो उनमें विश्वास करता है, उस पर कभी दोश नहीं लगाया जाता, जो विश्वास नहीं करता, वो दोशी घोशित किया जा चुका है, क्योंकि उसने परमेश्वर के एक लौते पुत्र में विश्वास नहीं किया.